हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल नर्सिंग गुरुजी। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं बताने वाला हूं जो आपसे मिस हो जाते हैं, बार बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं एवरी एग्जाम में। तो वही ट्वेंटी क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, आने वाले बहुत सारे पार्ट में आपको देने वाला हूँ जो बार बार एग्जाम में ये बहुत एंटिक क्वेश्चन मैंने निकाल के लाए हैं। आगे भी मैं आपको बताता रहूँगा क्वेश्चन, ठीक है। तो आने वाले पार्ट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर कर दें। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, it is found at the junction of sagittal coronal and frontal suture. यानी कि जो सूचर होते हैं sagittal coronal and frontal suture के बीच में जो एक जंक्शन होता है, उस जंक्शन का क्या नाम होता है, तो उसका जंक्शन का नाम होता है ब्रेगमा। चार ऑप्शन दिए हैं, चारों में से कोई भी ऑप्शन चेंज भी हो सकता है, ठीक है, आगे पीछे हो सकता है, बट ऑप्शन आपको करना है ब्रेगमा, ठीक है। Second question, the normal female pelvis is known as. बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन आप कोई भी पेपर निकाल के देख लो, लगभग सब में क्वेश्चन मिलेंगे आपको। द यह पेल्विक की साइज़ कौन सी होती है, कैसे उसको आइडेंटिफाई करते हैं, तो उसको बोलते हैं गायनोकोइड पेल्विस बोलते हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन होता है फर्टिलाइज लाइफ स्पान ओसाइट्स, इसमें थोड़ा मिसप्रिंट है। ओसाइट्स की जो लाइफ स्पान होती है वो कितनी होती है, तो बारह से चौबीस घंटे होती है। बार बार क्वेश्चन पूछा गया है और ये बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन, ये जो हर बार क्वेश्चन पूछा गया है, average life span of sperm, sperm की जो लाइफ स्पान होती है वो कितनी होती है, तो याद रखना है आपको, ठीक है, forty two to seventy two hours होती है, ठीक है। और फिफ्थ क्वेश्चन, ये आप जब क्वेश्चन आप रीड कर रहे हो, मैं आपको बता रहा हूँ, तो डेफिनेटली आपको पता लग रहा है कि आपने अगर एग्जाम दिया है तो डेफिनेटली हर बार पूछे गए हैं और लगभग हर बार आपसे गलत हुए हैं। बाई चांस नहीं हुआ होगा बट हमेशा गलत होते हैं, तो वही क्वेश्चन पे आपको बार बार फोकस करने वाला हूँ, आगे भी वीडियो में फोकस करता रहूँगा। Bluish discoloration of vagina during pregnancy is, यानी कि ब्लूइश डिस्कलेशन हो जाता है वेजाइना का ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी, तो उसका कौन सा साइन बोलते हैं, चैडविक साइन बोलते हैं। सारे साइन पढ़ लेना, सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आगे मैं बताने वाला हूँ, अगर एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर डिस ग्रीनिश डिस्कलेशन हो जाए तो हम उसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं, कैसे इंटरप्रेट करती है नर्स, क्या बोलती है उसको, तो मेकोनियम, यानी कि जो फीटस होता है उसने स्टूल पास आउट कर दिया, इसलिए ग्रीनिश डिस्कलेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये भी बार बार पूछा गया है। Which week the uterus is normally palpable at the xiphoid sternum, यानी जिफोइड स्टर्नम तक कब पाल्पेट कर सकती है as a nurse during the pregnancy, तो थर्टी सिक्स वीक पे हम इसको पाल्पेबल कर सकते हैं। Next question, it start from the onset of true labour, true labour pain कब स्टार्ट हो जाता है, and with the full dilation of cervix, cervix का डायलेशन फुल कब हो जाता है, ट्रू पेन कब स्टार्ट हो जाता है, तो कौन सी स्टेज बतानी है आपको, फर्स्ट स्टेज। बार बार क्वेश्चन पूछा गया है, ट्रू पेन कौन से स्टेज में स्टार्ट होता है और फुल डायलेशन सर्विक्स कब हो जाता है, तो फर्स्ट स्टेज में होता है, ठीक है।
Next question, fertilizable life span, ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन क्योंकि बार बार पूछा गया है, बारह से चौबीस घंटे तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the hormone responsible for a positive pregnancy test, यानी कि कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है पॉजिटिव प्रेगनेंसी के लिए, तो हम उसको कौन सा हार्मोन बोलते हैं? ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन होता है जो रेस्पॉन्सिबल होता है प्रेगनेंसी के लिए। Next question, when the fetal head is a level of ischial spine it is said the station of, station में काउंट करते हैं हम इसको, तो स्टेशन जीरो इस्चियल स्पाइन की होती है, अगर वो नीचे जाता है तो माइनस में होता है, ऊपर जाता है तो प्लस में हो जाता है, ठीक है। तो एट द जीरो स्टेशन बोलते हैं हम इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which weeks the uterus is normally palpable at the xiphoid sternum. अब यूट्रस को हम बोल देख रहे हैं कि कब पाल्पेबल कर सकते हैं, जिफॉइड स्टर्नम कौन सी वीक पे कर सकते हैं, तो इसका आंसर आएगा थर्टी सिक्स वीक पे हम पाल्पेट कर सकते हैं, ठीक है। Which of the following would the nurse identify as a presumptive sign of pregnancy, तो कौन सा साइन होता है प्रेजम्पटिव साइन कौन सा होता है? नोजिया, वोमिटिंग, ठीक है, ये बार बार पूछा गया है। Which drug is administered soon after the birth to prevent haemorrhagic disease of newborn, यानी कि हेमरेजिक डिजीज के लिए न्यूबॉर्न को हम कौन सा विटामिन देते हैं, क्या देते हैं, ठीक है, तो विटामिन के देते हैं जो कि क्लोटिंग के लिए हेल्पफुल होता है न्यूबॉर्न के लिए, तो विटामिन के इसका right answer. For how many days iron tablet should be supplemented to mother, यानी कि हम जो आयरन की टैबलेट्स देते हैं वो कितने दिन तक देते हैं, तो ये बार बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा hundred days. What is the shape of human placenta, बार बार पूछा गया है, यानी कि जो ह्यूमन प्लेसेंटा होती है उसकी शेप कैसी होती है, तो डिस्कोइड उसकी शेप होती है, ठीक है, याद रख लेना। Which of the following antibodies pass through the placenta at the end of pregnancy, pregnancy के एंड में, सॉरी एंड में कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन होता है जो क्रॉस कर जाता है प्लेसेंटा को, ठीक है, तो वो immunoglobulin delta. Intake of which nutrient should be high in normal pregnancy, तो नॉर्मल प्रेगनेंसी में कौन से क्या चीज़ हाई करनी चाहिए, प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन, क्योंकि वो बेबी को भी चाहिए, फिटस को भी चाहिए, तो इसलिए सब कुछ हाई कर देते हैं, ठीक है। Which hormone is responsible for the maturation of Graafian follicles, bar bar question पूछा गया है, मैचुरेशन ग्राफियन फॉलिकल्स के मैचुरेशन के लिए कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है, तो होता है फॉलिकल, नाम से ही पता लग रहा होगा, follicle stimulate, stimulating hormone. Last question है, nitrazine test is use to detect, यानी कि नाइट्रोजन टेस्ट हम किस चीज़ के लिए करते हैं, किसको डिटेक्ट करने के लिए करते हैं, तो करते हैं presence of amniotic fluid in vaginal fluid, जो वेजाइनल फ्लूइड आ रहा है उसके अंदर एमनियोटिक फ्लूइड तो नहीं है, इसको डिटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, नाइट्रोजन टेस्ट करते हैं। तो आने वाली अपकमिंग वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Okay bye friends.